नमस्का इंडिया न्यूज मद्यप्रदेश च्छतीजगर देख रहाब आपके साथ मैहुरितू बुलिटिन के शिरुवात करेंगे च्छतीजगर कॉंग्रस में चुनाथ से पहले बड़ा बतलाव च्छतीजगर कॉंग्रस के नए प्रदेश अध्यक्ष बस्तल सांसर दीपक बैज बनाए गए है इंडिया न्यूज के चैनल हेड मनोज मनु ने दीपक बैज से खाज बाच्रीत की है आपको सुनवाएंगे आपका स्वागत इस बगत दीपक वैस हमारे साथ मौझूद में 36 गड़ के प्रदेश कौंगे सद्धिक्ष बनाए गए हैं युवा है तुर्ख है 36 गड़ में पैचान है दो बार के विधायक और सांसर भी रह चुके हैं दीपक जी क्या कहेंगी सांसर बन्याद इसी सब्सक्राइब तमाम बड़े नेता चतिजगर के सभी लोग के सयोंगर आशिरवाद से तो निशीत रूप से हमारे लिए बड़ी चुनौती है चुनौती भी है क्योंकि इसलिए चुनौती है क्योंकि हमारे लेकिन अच्छा इसलिए है क्योंकि हमारे मंने मुख्य मंत्री उपेज बेगिल जी के निफुत में इस साड़े चार सा में बहतर काम हुआ है इसलिए इस चुनाओं में हम जन्ता के वीच जाएंगे तो कहें भी कोई दिकत नहीं होगी अच्छा एचीज में जानना चाहता हूं कि ऐसी क्या जरूरत आ पहले पार्टी ने प्रदेश अद्रक्ष को बढ़ा है उसके पीछे का कारण क्या है देखे तो पार्टी का निड़े हैं और माननाई अधित मोहन बर्गाम जी ने बहतर काम किया मैं जालता हूं मेरा मारे साथी हमेले रहे और मेरा लोग सवाज के तरके मेले भी हैं शीरे की ढौनर मेरा वाठी का नेरे अधिकर्णाश की सुखक्र बार्ति जन्ता पार्टी में एक आदिवासी प्रदेश संगेश होता है और उसको 9 अगस्त को आदिवासी दिवस के दिन खाया जाता है बार्ति जन्ता पार्टी इससे बना दुरबाद क्या हो सकता है पहला चीक दूसरा कि यह कादिवासी को بدल कर पर भारती जन्ता पर्ठी तकलिप क्यों कि इसे नंत्कुमार साय मनें पॉर्ट की यह नहीं से गल का कि भारती जन्ता पांट्रैंट है पर इसलिए वो भारती जनता पार्टी चोड़ता विप्रिस में तो इससे आप मानसीकता समझ सकते हैं कि भारती जनता पार्टी में आधिवासी क्या मानसीकता है यह कहा जा रहा है कि टी एस सिंग बाबा नाराज इस बात को लिकर थे किसाब धाड़े साल की बात हुई थी उन्हें मुकानी मिलिया पार्टी ने संतुष्ट करने के लिए उनको उपमुक्ष मंत्री बना दिया दिल्ली से सीधा संकेश था कि भाया समल के चलो विधान सबा चुनाओ है कोई बड़ी दुरखटन ना हो जाए और वो उपमुक्ष मंत्री बन गए लेकिन जब बात दिल्ली की मान ली गई गई बूपईश भगिन द्वारा के टियर सिंग्धेव को उपमुक्ष मंत्री बना लिया जाए तो बूपईश भगिन ने कहा है कि साब बात मेरी भी मान लीजिए महान मरकाम सरकार ठीक से चलने लीते रहे हैं और अपनी ही सरकार को कट धरे में खड़ा कर रहे हैं इनको कि यह समझो था अब यह तो मुझे नहीं पता लेकिन को कोई मद्वेद नहीं आज सीम डिप्ली सीम दोरों साथ के चल रहे हैं हमारे कमाम बढ़े नेता सब साथ मिलके चल रहे हैं पार्टी सरकार ने इतना साड़े चार सान बहतर काम किया तो हमको संगटनी चाराने को कही प películ कोई दिकत नहीं कि हाने इसे तर्म से फियमुर है तुल यमारे पास तौर थे बढ़े ने लिए सब को तालमेल बिठा के चलना इस संगटन का काम है शंगटन का काम है कि हम आने वाला चुनाव में हम भेतरी साथ सरकार और संगटन का तालमेल बिठा कर चले और हम माइक्रो मेनेजमेंट कर आगामी आने वाला समय में ज़्यादा ज़्यादा विदाइक धिता करना है और सरकार बना है यह हमलों का मिन लख्ष रहेगा बस्तर के बारे में कहा जाता है यह कॉंग्रेस का गड़ है लेकिन पिछले 15 साल में देखा कि कॉंग्रेस का गर भिदा और बीजेपी ने वहां बहुत अच्छी पकड़ बन मान लिया जाए कि यह भी कहा जा रहे के बस्तर में फिर से ता मां संग बहुत बहुतर काम कर रहा है संग फिर तमाम उन लाकों में घुसा धुशा हुआ है और बस्तर के किले कुछ देदने की कुशिश कर रहा है क्या उसका मुकाबला कर पाएंगे देखिए इस 15 साल में भारती जनता पार्टी के सरकार में एक अजायब गर की तरह इस्तिवाद किया यह तो आज बस्तर की जनता वहां कि आदिवाज उसमझने में तो देरी हुई लेकिन समझ कि दोजार तेरा में आया इसलिए 12 में से हमार सीट कर आए और दोजार अठारा में 12 में 11 जीट कर आए और बाइलेक्षन के साथ आज 12 में 12 हमारे पास है कि सुर से बस्तर कांग्रेस की चाहिए आने वाला समय बस्तर में 122 चैता है और बस्तर आज-चेम कि मजबूत है में हमारी सरकार मानी मुख्यमप्रियू पहले कि तर क्लिए बहत्तर किSON कर यह तरा है हर करेक्राम में साहात्राओं हर बड़ी उजनाएं बश्तर से सूरवाद आधा में और साम finance मुक्त करने की बातों क्सा करनी की बाता हूं इस तरह इसके बड़ी उजनाय संज discussion मतलब बस्तर ने 36 गड़ को नई रहा दिखाया है इसलिए बस्तर में बहतर इंकास हुआ है बिचली पानी सड़ा स्वास्त सभी मामनों इसलिए बस्तर की चत्ता चाहती है कि मुख्य मंदिर वुपिज बेजल जी के नेफ्मिट में कॉंगरीश की सर्क्रार ने बहतर काम किया है इसलिए बस्तर में बारा से बारा सिप्षित के आएंगे और मैदानी छेत्रों में भी हम बहतर इस्तिती में रहेंगे एक एक बड़ी आपके सामने चिनौती भी है क्योंकि आपको ये बड़ा पद मिला पूरे संगठन को आपको समान लाएं सभाइब एक तोर पर आपको नहीं लगता कि आपने दूसरे के घर में हाट डाला है आपके घर में भी हाट डल सकता है चुकि आप प्रदेश अजिक्ष है आपकी जिम्बेदारियां बढ़ गईगी क्या आपने लोगों को समाल के रखने की चुनोती आपके सामने निश्टी तुरुप से जिम् अमाजशंग से करनाज़ चीज Dimane के सरकार थी प्रदार मंद्री जिए दिवान डिरा डालते है अमीत साजी दयरा डालते है नज्टाजी और शटिर्द में साथे-चार साल कूरा हुआ Пवर झाल पूने कर रूंग कर रहें। झाल मैंसी ते यह क्या है प्रदान मंद्री छानते समय का इस चतीzhभ रांते हैं, लेकिन ये जानती है चतिजगड़ की जंदा की ये सिर्थ जंदा को बर्गलाने के लिए और सत्ता हसिल करने के लिए अगर यह अगर तीन साल चार साल पहले आते तो चतिजगड़ का फाइदा होता है से लड़ा में बड़ी संक्या है आपके घर में सभी लोग सुरक्षण है ऐसा तो नहीं कुछ नाराज निराज लोग वीजफी में चले जाएंगे चुनाव से पेðी चौटी चोटे सिले के बड़ा कारी कुक्ता है कि इमांगार हम लोगों ने रमल सिंग की 15 साल की सरकार को देखा हमारे एक चोटा सा कारिकर्टा भी नहीं डिए फायर हुआ जेल बेच दिए डंडागाई एने से लगाई सब लगाई तब भी हमारा एक कारिकर्टा नहीं किया बीजेपी मिलाने का सवाल ही नहीं एक अंतिन स पूछ लेता हूं क्योंकि काफी दिर हो चुकी है आपको भी बहुत सारे फोन आ रहे हैं बदाई कि आप फोन नहीं उठा पा रहे हैं आप जब फ्लाइट में थे तो फ्लाइट में आपके पास नियुक्ती पत्र आया आप अचानत से आपने लैंड किया तो समझ में नहीं ये था मिदाई बड़ी जिंबेदारी माना जा रहे हैं कि मंत्री मंदर में लिए जा सकते हैं आप भी ये पहले भी करेंगे हैं निश्यतुम से मोहनमरकाम अमाले साथी हैं मेले हैं प्रदेश अद्धक्ष की जिम्मेदारी दी है निश्यत तोर में आपका भविश्य बहुत उजल है आने वाले 2030 में आपको बहुत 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 पामने है नवश्कार